दोस्तों आज का वीडियो में हम लोग बात करेंगे सैमसंग A fourteen five G के बारे में। देखिए दोस्तों, ये है सैमसंग का ए फोर्टीन फाइव जी और इसमें लॉक तो नहीं है, लेकिन मेरे को बहुत सारा दिन में कम से कम 50 कॉल आता है ओनली सैमसंग फाइनेंस का अनलॉक के बारे में। तो आज कुछ आपको बातें ऐसे बताने वाला हूं जैसे कि आप अपना मोबाइल को घर में ही अनलॉक कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि ऐसे ही मोबाइल के बारे में अच्छा अच्छा वीडियो आपको इस चैनल में मिलता रहेगा। तो मैं इसमें दो प्रकार की बातें करूंगा। पहले तो इसका लोन आईडी नंबर कैसे निकालें अगर आपका मोबाइल लॉक हो चुका है, या तो आपका अगर आपने लॉक हो चुका है तो आप इसको घर में कैसे पे कर सकते हो। देखिए दोस्तों, पहले अगर आप ये मोबाइल अभी खरीद रहे हो लोन पे, तो आपको पहले एक चीज़ ध्यान रखना है कि आपको इसका ईएमआई एकदम ड्यू नहीं करना है। बहुत सारा लोगों का तो मैंने ऐसा भी बात सुना है कि बिना ईएमआई ड्यू के आपका मोबाइल लॉक हो जाता है। तो अगर आप खरीद भी चुके हो तो आप इसका ईएमआई एकदम ड्यू मत करना, मतलब एकदम टाइम टू टाइम देते रहना, क्योंकि एक बार ड्यू हो जाएगा तो बहुत सारा फाइन लगता है, बहुत सारा जो चीज़ है इसमें आता है, तो आप एकदम ड्यू नहीं करना। दूसरा चीज़ है, जब जब भी आप मोबाइल लेते हो तो आप इस ऐप को खोलिए और इधर आपको इधर एक लोन आईडी नंबर मिलेगा। इसको जो है या तो स्क्रीनशॉट मार के दूसरा मोबाइल में, या तो ये जो लोन आईडी नंबर है इसको लिख के रखिए, जो D M I double zero three four five two आपका दूसरा दूसरा नंबर है, जो भी है आपका जो भी मोबाइल है, आप इसको ऐसे करके मतलब इसका जो लोन आईडी नंबर है उसको लिख के रख दीजिए। क्योंकि देखिए दोस्तों, बहुत सारा लोगों का, मेरे को इतना सारा कॉल आता है, बहुत सारा लोगों का क्या होता है ना, उसका लोन आईडी नंबर ही पता नहीं होता है। तो आप कैसे लोन आईडी पता करोगे? तो पहले अगर आप अभी भी मोबाइल लिए हो तो आप ये लोन आईडी, अभी तो payment confirm time to time हो रहा है, तो आप इसको क्या कीजिए ना, लोन आईडी नंबर को एक लिख के रख दीजिए, ठीक है दोस्तों, या तो दूसरा मोबाइल में फोटो खींच के रख दीजिए, ठीक है दोस्तों। इसको एक दो बार अच्छा से, क्योंकि ये लोन आईडी नंबर नहीं होने से आप इसको बाहर से पे भी नहीं कर सकते हो। जैसे कि मैं अगर आपको दिखाऊं दूसरा कोई भी फ़ोन पे ऐप में आप इसको आराम से पे कर सकते हो। डीएमआई फाइनेंस में लोन पेमेंट में जाना है, डीएमआई फाइनेंस में जाना है और उधर लोन पेमेंट में ये जो लोन आईडी जैसे ही दे दोगे तो उधर दिखा देगा कितना ड्यू है, जैसे ही पेमेंट कर दोगे आपका लॉक जो है अनलॉक हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये तो हो गया। अगर आपका लॉक हो चुका है और आप अभी अनलॉक करना चाहते हो तो ये अगर डीएमआई नंबर होगा तो आप फ़ोन पे से या तो गूगल पे से, कोई भी पे से आप इसको ऑनलाइन पे कर सकते हो, किसी भी जगह जाने का ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपको ये जो डीएमआई फाइनेंस का ये जो लोन आईडी नंबर कंफर्म ज़रूरत है ही है, तो आप इसको ऐसे करके कर सकते हो। अगर आपका लोन आईडी नंबर नहीं है, आपका लॉक हो चुका है, आप उसको कैसे अनलॉक कर सकते हो? देखिए दोस्तों, इसको घर में अनलॉक करने का कोई तरीका नहीं है। हम लोग जो है अभी ऑफलाइन अनलॉक कर रहे हैं। आप हमारे पास अपना मोबाइल को भेज के ऑनलाइन अनलॉक कर सकते हो, मतलब आप हमारे पास मोबाइल भेजना पड़ेगा, इसको मोबाइल को खोल के ही अनलॉक करना पड़ता है और परमानेंट अनलॉक हो जाता है, लेकिन उसमें रिस्क भी होता है, मोबाइल को खोल के करना पड़ता है। तो आप ऐसे करके अपने मोबाइल को हमारे पास भेज के ऑनलाइन अनलॉक कर सकते हो। मैं कंटैक्ट नंबर वीडियो में दे दूंगा।
वीडियो को आखिर तक देखो, वीडियो में नंबर मिल जाएगा, मेरा नंबर, कॉल कर लेना, मेरा एड्रेस ले लेना और मेरे पास मोबाइल भेज देना अगर आपका लॉक हो चुका है, या तो आपको कहीं पे मिला है, आपको कोई गिफ्ट दिया था, या तो आपके साथ कोई फ्रॉड स्कैम हुआ है, ऐसा ही अगर आपको अनलॉक करना है तो आप हमारे पास भेज के अनलॉक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो समझ में आया आपको क्या करना है क्या नहीं करना है। अगर आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग का दोस्त लोग के साथ शेयर करना। और अगर आपको ये वीडियो जानकारी अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।